सरोकार।
नमस्कार, देख रहे हैं आप Prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम Health Mantra में। Health Mantra में हम आपको सेहत से जुड़ी हर एक छोटी बड़ी जानकारी आपको देते हैं और आज हमारे इस खास कार्यक्रम में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर निकिता, जो कि एक डेंटल सर्जन हैं। आज हम इनसे जानेंगे अपने दांतों के बारे में, दांतों की समस्याओं के बारे में, क्योंकि दांत हमारे बहुत ही अहम रोल प्ले करते हैं हमारे खाने से लेकर मुस्कुराने तक। डॉक्टर, बहुत बहुत स्वागत है हम आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को अपने बारे में बता दीजिए।
अ, मैं डॉक्टर निकिता सरीन हूँ। मैं एक डेंटल सर्जन हूँ। मैंने एमडीएस किया है पेरियोडोंटोलॉजी और इम्प्लांटोलॉजी में, और आज मैं आपको यहाँ बताने आई हूँ कि हमारी मौखिक स्वच्छता क्यों इम्पोर्टेंट है।
डॉक्टर, सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि क्या होता है अगर हम अपनी मौखिक स्वच्छता पर ध्यान न दें तो?
The importance of oral hygiene, मौखिक स्वच्छता का महत्व एक ऐसा टॉपिक है जिसे हम आमतौर पर नज़रअंदाज कर जाते हैं। हम अपने dentist के पास तब तक नहीं जाते जब तक कि हमें दांतों में कोई दर्द या परेशानी ना महसूस हो। ऐसा नहीं करना है। इस चीज़ के लिए हमें ये समझना बहुत ज़रूरी होगा कि हमारी मौखिक स्वच्छता यानी हमारी जो ओरल कैविटी है वो हमारे शरीर में चल रही सभी प्रतिक्रियाओं का एक दर्पण है। आप सबको ये जान के बहुत आश्चर्य होगा कि खराब मौखिक स्वच्छता हमें एंडोकार्डाइटिस यानी हृदय रोग, डायबिटीज़, बैक्टीरियल निमोनिया और गर्भावस्था में होने वाली जटिलताओं से जुड़ी हुई है।
डॉक्टर, ये जानना चाहेंगे कि अगर हम अपने ओरल हाइजीन पर ध्यान नहीं देते हैं तो हमारे बॉडी में कौन से ऐसे सिम्टम्स होते हैं जो कि बताते हैं कि हमारे दांतों में ये समस्या है?
देखिए, इस तरह से तो हम बिल्कुल पता लगा सकते हैं। हमारी जो ओरल कैविटी होती है, जैसे कि मैंने कहा कि ये एक दर्पण है। अ, अगर आपको ब्रश करते समय दांतों से खून आता है और आपको ऐसा लगता है जैसे आपके दांतों के बीच की दूरियां बढ़ रही हैं, आपको आपके दांत लंबे होते महसूस होते हैं, आपको मुंह के अंदर सफ़ेद धारियां या सफ़ेद चिकत्ते नज़र आते हैं, सर्दियां होने पर भी आपको बहुत ज़्यादा बार-बार मुंह सूखने पर प्यास लगती है, तो ये सब आपको डायबिटीज़ होने की संभावना की ओर संकेत करता है। अब अगर हम बात करें एंडोकार्डाइटिस यानी हृदय रोग की, तो हृदय रोग में आ, हमारे मुंह के अंदर ऐसे कुछ बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं जो कि हमारे ब्लड स्ट्रीम के थ्रू जा करके हमारे दिल की अंदर की परत पर चिपक जाते हैं। वो बैक्टीरिया हमारे दिल को बहुत नुकसान पहुंचा सकते हैं।
इसी तरह से अगर हम बात करें बैक्टीरियल निमोनाइटिस की, तो ऐसे ही हमारे मुंह के अंदर काफ़ी सारे बैक्टीरिया होते हैं जो हमारे सांसों के ज़रिए जाकर हमारे फेफड़ों की अंदर की परत पर चिपक जाते हैं। इसका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल आप देख सकते हैं जिन्होंने सालों से हमारी ज़िंदगी में उथल पुथल मचा दी है, वो है कोविड। जब हमें कोविड हुआ था तो हम सिर्फ अपने नाक मुंह को ढक रहे थे, मास्क से बचाव कर रहे थे, अपना भी और अपने से दूसरे का भी। तो ये आपका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है कि आपके मौखिक स्वच्छता का ध्यान न रखने से वही बैक्टीरिया आपके लंग्स में चला जाता है और वो जा कर के निमोनिया कॉज करता है। अगर हम प्रेगनेंसी की बात करें तो आप बहुत सारी स्टडीज़ ऐसी हमने पढ़ी हैं जिसमें कि ये पाया गया है, अगर एक गर्भावस्था में एक स्त्री अपनी मौखिक स्वच्छता का ध्यान नहीं रखती है तो उसमें बच्चा अंडरवेट हो सकता है या फिर समय से पहले जन्म ले सकता है।
जी डॉक्टर, देखा जाए तो आम लगातार ये समस्या आती है कि लोगों को सुनने को मिलता है मसूड़ों से खून आना, तो इसके क्या लक्ष्य मतलब क्या लक्षण होते हैं, क्या इससे परेशानी होती है?
देखिए, मसूड़ों से खून आना सच में एक बहुत ही आम समस्या हो गई है। इस चीज़ को हम पायरिया कहते हैं। बेसिकली जब मसूड़ों से हमारे खून आने लगता है तो वो इसलिए होता है क्योंकि हम अपनी मौखिक स्वच्छता का ध्यान नहीं रखते हैं। बहुत सारे कारण हो सकते हैं वैसे अलग-अलग जिससे मसूड़ों से खून आ सकता है। उसमें आपका डायबिटीज़ भी इन्वॉल्व है। हो सकता है कि जिसके मसूड़ों से खून आ रहा है उसको लिवर की कोई डिजीज़ हो, जैसे कि लिवर सिरोसिस हो, और पेरियोडोंटाइटिस इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाने की वजह से हमें पेरियोडोंटाइटिस हो सकता है, जिसे हम आम भाषा में पायरिया भी कहते हैं। उसमें भी हमारे मुंह से खून आ सकता है। हो सकता है कि हमारे मसूड़ों में चोट लग गई हो या हमारे दांत टेढ़े मेढ़े हों, ब्रश सही से ना कर पाने की वजह से और मुंह की सफाई ठीक ढंग से ना हो पाने की वजह से हमारे मसूड़ों से खून आ सकता है।
जी।
ऐसा भी हो सकता है कि जैसे आपकी बॉडी में कोई ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स हो जिसके बारे में आपको पता ना हो, तो ऐसी अवस्था में भी हमारे मुंह से खून आ सकता है। विटामिन सी और विटामिन के की विटामिन्स की कमी की वजह से भी हमारे दांतों से खून आ सकता है। अब अगर हम बात करें कि इस समस्या का हल कैसे करें, तो विटामिन सी के लिए हमको कीवी, ऑरेंजेस और संतरा, नींबू इत्यादि फलों का हमें अपना सेवन करना चाहिए खाने पीने में।
जी।
और इसके लिए काली मिर्च और ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको फ़ायदा पहुंचाएंगी। और ब्रोकली भी इसमें एक ऐसी चीज़ है जो आप खा सकते हैं विटामिन सी की कमी को पूरा करने के लिए। और विटामिन के की कमी को पूरा करने के लिए आप पीला कद्दू खा सकते हैं, एवोकाडो, चीज़, हरी बीन्स, ऐसी चीज़ों से खाने से आपकी विटामिन के की कमी पूरी हो सकती है। और जो हमारे बॉडी से रिलेटेड, जो हमारे ब्लड से रिलेटेड, जैसे को आपको कोई डिसऑर्डर हो या आपको कोई हार्मोनल चेंजेस हो रहे हों या कोई लिवर डिजीज़ है, इसके लिए अगर आप अपने चिकित्सक के पास जा कर के सही तरह से अपने टेस्ट करवाएंगे और फिर उसके अनुसार treatment लेंगे तो ही ज़्यादा बेहतर होगा।
जी डॉक्टर, अगला सवाल हमारा ये रहेगा कि देखा जाए जिस तरीके से छोटी उम्र में बच्चे आजकल चॉकलेट्स के आदी होते हैं तो उनके ब-, अ, उनके दांतों में कीड़े लग जाते हैं, जिसकी वजह से पेरेंट्स बहुत आजकल परेशान होते हैं। छोटी उम्र में ब-, बच्चों के दांत खराब हो जाते हैं, इसको लेकर इस समस्या का क्या उपाय है?
देखिए, सबसे पहले तो हमें ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हमारे बच्चों के जो दूध के दांत होते हैं वो हमारे परमानेंट दांत उगाने में काफ़ी सहायक होते हैं। तो अगर छोटी उम्र में आपके दूध के दांत ही ख़राब हो जाए तो जब आपके परमानेंट सेट ऑफ टीथ निकलेंगे तो वो भी जायज़ है कि डैमेज ही निकलेंगे।
जी।
बट, uh, उस चीज़ से बचने के लिए हम ये कर सकते हैं कि हम अपने बच्चों को ज़्यादा चीनी, चॉकलेट, गुड़ जैसी चीज़ें ना दें। सुबह और शाम, रात को स्पेशली सोने से पहले खाना खाने के बाद हम अपने बच्चों को ब्रश करने की आदत में ज़रूर डालें। और बच्चों में हम अगर जैसे कई बार गर्म दूध या कई बार गर्म पानी दे देते हैं तो रूम टेम्परेचर से ज़्यादा का पानी बच्चों के दांतों को नुकसान पहुंचा सकता है।
जी। देखा जाए तो जिस तरीके से, अ, लगातार एक पायरिया, दांतों में पायरिया बहुत ज-, पाई जाती है, तो इस, इस समस्या का क्या उपाय है, ये क्यों हो जाता है?
पायरिया एक ऐसी चीज़ है, आपने मुझसे आज एक ऐसा क्वेश्चन पूछा है जो मेरे पूरे करियर में, चौदह साल के पूरे करियर में मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा है।
जी।
तो पायरिया क्यों हो जाता है, मुंह से बदबू क्यों आती है?
जी।
मुंह से बदबू आने को हेलिटोसिस भी बोलते हैं। जब हम खाना खाते हैं और हम अपने मुंह की ठीक से सफाई नहीं करते हैं तो हमारे दांतों के बीच में खाना जा कर के चिपक जाता है। वही खाना अगर हम सही ढंग से सफाई ना करें तो एक बैक्टीरिया को पैदा करने में हेल्प करता है।
जी।
वो बैक्टीरिया, उसका जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो सल्फर होता है, जिसकी वजह से हमारे मुंह से बदबू आती है, प्याज या लहसुन जैसी बदबू आती है बिना प्याज या लहसुन खाए। तो पायरिया हो जाने के लक्षण आपको कुछ ऐसे दिखेंगे मुंह के अंदर कि आपके दांत आपको ढीले होते से महसूस होंगे, आपके मसूड़ों में सूजन आ जाएगी, आप अपने मसूड़े दबाएंगे तो भी आपको ऐसा महसूस होगा कि आपको दर्द हो रहा है, म-, मसूड़े और दांत आपको कमज़ोर होते नजर आएंगे। तो जब आपको पायरिया होता है सबसे पहले आपके मुंह से बदबू, हंसते समय दांतों से खून आना, ब्रश करते समय दांतों से खून आना, ये सबसे कॉमन सिम्टम्स हैं पायरिया के।
जी डॉक्टर, अक्सर आपसे ये सवाल बहुत लोगों ने किया होगा कि क्या वाकई में दांत उखड़वाने से रोशनी, आंखों की रोशनी चली जाती है, कितना सच्चाई है इस बात में?
नहीं, आ, मैं इस चीज़ से बिल्कुल डिसएग्री करती हूँ।
जी।
दरअसल होता ये है कि हम ये अपनी नानी दादियों से या अपने पूर्वजों से सुनते चले आ रहे हैं कि दांत उखड़वाने की वजह से हमारी आंखों की रोशनी जा सकती है।
होता यह है कि कई साल पहले हमारे पास जब ऐसी टेक्नोलॉजीज अवेलेबल नहीं थी, जब हम दांत ठीक से नहीं निकाल पाते थे, तो dentist क्या करता था कि एक खंबे से आदमी को जिसका दांत निकलना होता था उसे बांध देता था और फिर एक प्लायर जैसे इंस्ट्रूमेंट की सहायता से उसके दांत को पकड़ के खींचा जाता था। उसमें दर्द भी बहुत होता था और एनेस्थीसिया के आविष्कार ना होने के कारण दांत कभी आधा टूट के निकलता था तो कभी जबड़े समेत ही बाहर निकल आता था, जिसकी वजह से खून बहुत निकलता था और दर्द बहुत होता था। तो जब इतना दर्द होता है तो कई बार बॉडी एक शॉक में चली जाती है, जिसकी वजह से आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है। उसी चीज़ को लेकर के हमारे पूर्वज या हम इस धारणा से चले चले आ रहे हैं कि हमारे दांत निकालने से हमारी आंखों की रोशनी जा सकती है।
आपने सुना होगा डॉक्टर कि आपके पास एक समस्या लेकर आते होंगे, उनका मुंह कम खुलता है, उनके जबड़े टाइट हो जाते हैं, तो क्या ये घबराने वाली बात है? इस समस्या का क्या उपाय है?
जी हाँ, बिल्कुल। अगर आपको अपने मुंह की जो ओपनिंग है, जो माउथ ओपनिंग है, वो कम होती अगर आपको महसूस होती है तो ये सच में बहुत घबराने वाली बात है। इसको हम ये दो तरह से हो सकते हैं, दो तरह से माउथ ओपनिंग हमारी कम हो सकती है। एक तो ये है, या तो पान मसाला इत्यादि खाने की वजह से आपको विडारी की समस्या शुरू हो गई है, जिसे हम मेडिकल टर्म्स में OSMF भी कहते हैं, that is oral submucous fibrosis. ये कैंसर का प्री स्टेज माना जाता है। तो ये सच में एक बहुत घबराने की बात है अगर आपको अपने मुंह की ओपनिंग कम होती महसूस हो रही है। दूसरा ये रीज़न भी हो सकता है कि आपको जैसे अगर मुंह में कहीं चोट लग गई हो या कभी ट्रॉमा या एक्सीडेंट की वजह से आपके जबड़ों में चोट आई हो, तो आपके जबड़ों के तो जोड़ होते हैं, जो TMJ होता है, उसमें आपको चोट लगने की वजह से आपका माउथ ओपनिंग कम हो सकता है। अक्सर जो माउथ ओपनिंग लोगों में मौजूद होता है, एक नॉर्मल एडल्ट में हम कह सकते हैं कि 35 टू 42 mm तक, यानी कि 2 से 3 उंगली की चौड़ाई तक आपके मुंह के अंदर जा सकती है। अगर इससे कम आपकी माउथ ओपनिंग होती है तो आपको अपने जन दंत चिकित्सक के पास जा कर के इस चीज़ की जांच ज़रूर करवा लेनी चाहिए और आपको इसका treatment लेना शुरू करना चाहिए।
जी, अक्सर एक आम समस्या है कि लोगों के मुंह से बदबू आती है, मुंह से बदबू क्यों आती है, इसका क्या घरेलू उपाय है कुछ?
जी, जैसे मैंने आपको बताया, मुंह से बदबू आने को हेलिटोसिस भी कहते हैं और दांतों की सही तरह से सफाई ना किए जाने पर भी मुंह से बदबू आ सकती है। दरअसल हमें दो बार ब्रश करना चाहिए, ये चीज़ हमारे लिए बहुत ही important है। जब भी हम खाना खाते हैं तो हमारे आठ घंटे के अंदर दांतों के ऊपर एक बायोफिल्म, एक परत जमनी शुरू हो जाती है। हमारे मुंह के अंदर कम से कम 700 तरह के बैक्टीरिया होते हैं, जिनकी गणना कम से कम करोड़ों में होती है। ये बैक्टीरिया हमें, हमारे मुंह को और हमारी बॉडी को बहुत सारी बीमारियों से बचाने में हेल्प करते हैं। लेकिन अगर हम समय-समय पर रोज़ाना इन बैक्टीरिया को अपने दांतों से साफ नहीं करते हैं तो ये बैक्टीरिया हमारे दांतों के चारों ओर जमना शुरू कर देते हैं और धीरे-धीरे जटिल प्लाक का रूप ले लेते हैं। तो अब वो जो प्लाक है वो बैक्टीरिया का एक संगठन है जो हमारे दांतों के ऊपर चिपका हुआ है।
जब हम खाना खाते हैं तो उससे न्यूट्रिशन उस प्लाक को और उसके बैक्टीरिया को मिलता है, जिससे कि वो आगे हमारे मसूड़ों को ख़राब करना शुरू करता है और हमारे जबड़ों की हड्डियों को गला देता है। तो इस चीज़ की वजह से हमारे दांतों में पायरिया की शिकायत शुरू हो जाती है, मुंह से बदबू आनी शुरू हो जाती है।
जी।
अब अगर हम इसके सॉल्यूशन की बात करें, घरेलू उपाय जैसे आपने मुझे पूछा, तो इसके काफ़ी घरेलू उपाय हो सकते हैं।
जी।
सबसे पहले तो मैं ये बोलूँगी कि अगर आपको दांतों से, मुंह से बदबू आना शुरू होती है तो गुनगुने पानी में नमक डाल करके आप गरारे करना शुरू करें, उससे काफ़ी सारे बैक्टीरिया दांत के वैसे ही मर जाएंगे। छोटे बच्चों के लिए हम सजेस्ट करते हैं कि गुनगुने पानी में फिटकरी को धो करके आप बच्चों को उससे कुल्ला करवाएंगे तो मुंह के काफ़ी सारे कीड़े उसी चीज़ से मर सकते हैं। मुंह से बदबू आने के लिए आप लौंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोशिश यही करें कि नेचुरल से नेचुरल चीज़ें आप यूज़ करें। आप च्युइंगम्स या ऐसी केमिकल चीज़ों में ना जाएं जो आजकल मार्केट में स्प्रेज आने लगे हैं, वो सब हानिकारक होते हैं, वो हमारे टेस्ट बड्स को ख़राब कर सकते हैं। तो आप नेचुरल चीज़ों में रहेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आप एक या दो लौंग चबा सकते हैं दिन भर में। आप पुदीने के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। पुदीने के आप 10 से 12 पत्ते लेकर के आप उसे उबाल लें, रूम टेम्परेचर पे आने दें। रूम टेम्परेचर पे आने के बाद दिन में 2 से 3 बार उससे कुल्ला कर लेंगे तो आपके मुंह से बदबू आना कम हो सकती है।
जी।
ऐसे ही आपने ऑयल पुलिंग सुना होगा, योगा में एक हम ऑयल पुलिंग करते हैं। उससे क्या होता है, आप एक चम्मच नारियल का तेल ले लें, उसे अपने मुंह में रखकर कुल्ला करते रहें। करीबन आप 15 सेकेंड उस तेल को अपने मुंह में रखें और अपनी ज़बान की सहायता से राइट लेफ्ट उसको हिलाते रहें। जब आपके मसूड़ों के बीच में से वो ऑयल जाएगा तो वो काफ़ी सारे बैक्टीरियाज को मार देगा। दूसरा ये तरीका एक और हो सकता है कि आप सरसों का तेल ले सकते हैं, उसमें चुटकी भर नमक डाल करके अपने मसूड़ों की आप मालिश कर सकते हैं। उससे आपके मसूड़े हमेशा स्वस्थ रहेंगे और आपके दांत हमेशा हेल्दी रहेंगे। मुंह से बदबू आने की समस्या भी छुटकारा पा सकते हैं।
डॉक्टर, अ, जिस तरीके से आपने इतनी सारी समस्याओं के बारे में बताया, तो क्या हमारे दर्शकों को बता सकती हैं कि घरेलू उपाय से किस तरीके से वो अपने दांत को स्वच्छ रखें, मजबूत रखें?
जी हाँ, बिल्कुल। अ, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि हमारे दांत हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा important है। हम जो भी खाना खाते हैं वो हमारे मुंह के ज़रिए जाकर के हमारे शरीर में उतरता है और हमारे मुंह के जो बैक्टीरिया होते हैं उन्हें भी साथ में लेकर उतरता है। तो हमें अपने दांतों का ख्याल रखना बहुत ही ज़रूरी है। हमें अपने ओरल कैविटी को समय-समय पर साफ़ करते रहना चाहिए। दो बार ब्रश कम से कम करना चाहिए, जिसमें कि सुबह ब्रश करना और रात को सोने से पहले ब्रश करना बहुत ही ज़्यादा important है। अगर हम ये काम करने में फेल हो जाते हैं तो हमारे दांतों के ऊपर एक परत जम जाती है और वो प्लाक का रूप ले लेती है।
जी।
अब कुछ ऐसे घरेलू उपाय मैं आपको बता देती हूँ जिससे कि आप घर बैठे अपने दांतों का ख्याल रख सकते हैं। इसमें आपको किसी भी मेडिसिन की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी।
सबसे पहले तो आप गुनगुने पानी में नमक डाल करके कुल्ले कर सकते हैं, इससे आपके मुंह के काफ़ी कीटाणु मर सकते हैं। दूसरी चीज़, बच्चों में गर्म पानी में फिटकरी धो करके अगर आप उनसे कुल्ले करवाएं तो बच्चों के दांत काफ़ी टाइम तक स्वस्थ रह सकते हैं। मुंह से बदबू आने से बचने के लिए आप लौंग का प्रयोग कर सकते हैं। मुंह में लौंग दबा सकते हैं कम से कम 10 मिनट के लिए, बहुत ज़्यादा भी नहीं दबाना है क्योंकि लौंग जो होता है एक इरिटेंट होता है, वो आपके मसूड़ों में छाला भी कर सकता है।
जी।
तो लौंग का इस्तेमाल कर सकते हैं और पुदीने के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप पुदीने के पत्ते चबा भी सकते हैं या फिर 10 से 12 पुदीने के पत्ते पानी में लेकर के आप उसे उबाल करके उस पानी से आप कुल्ला भी कर सकते हैं। और आप ऑयल पुलिंग कर सकते हैं योगिक क्रिया में, जैसे ऑयल पुलिंग के बारे में बताया गया है। इससे दांत बहुत मजबूत भी होते हैं और मसूड़े भी स्वस्थ हो जाते हैं। इसके लिए आपको एक चम्मच नारियल का तेल ले लेना है और नारियल के तेल को अपने मुंह में कुल्ला करना है। करीबन 15 सेकंड अगर आप ये क्रिया करेंगे तो आपके मसूड़े और आपके दांत काफ़ी स्वच्छ हो जाएंगे। इससे आपके कैल्शियम में भी फ़ायदा होता है। दांत, कुछ लोग कंप्लेन करते हैं कि आपके दांत झड़ते हैं या ब्रिटल हैं या गिर जाते हैं, घिस जाते हैं, तो ऑयल पुलिंग करने से ये आपके दांतों को वो मॉइस्चर और न्यूट्रिशन देने में भी हेल्प करता है। इसके अलावा आप अपने मसूड़ों को स्वस्थ रखने के लिए सरसों के तेल में चुटकी भर नमक डाल करके आप अपने मसूड़ों की मालिश कर सकते हैं। इससे आपके मसूड़ों में से खून आना बंद हो सकता है और आपके दांत और ज़्यादा स्वस्थ बन सकते हैं।
डॉक्टर, आप एक डेंटल सर्जन हैं, तो जाते जाते हमारे दर्शकों को बता दीजिए कि किस तरीके से वे अपने दांतों का ख्याल रखें, स्वस्थ रखें, मजबूत रखें।
देखिए, आपके दांतों के लिए मैं आपको यही बोलना चाहूँगी कि हमारे शरीर में हम अपने मुंह को इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं। फिर से यही बात रिपीट करना चाहूँगी कि हम अपने dentist के पास तब तक नहीं जाते जब तक हमारे दांतों में दर्द नहीं होता। ऐसा आपने बिल्कुल नहीं करना है। हम जो भी खाना खाते हैं वो हमारे मुंह के ज़रिए हमारी बॉडी में उतरता है, हमारे ऑर्गन्स को अफेक्ट करता है। आपको इस चीज़ के मैंने काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स दे दिए हैं। तो अब आप इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें कि दिन में करीबन दो बार तो ब्रश करें ही करें। सुबह और रात को सोने से पहले ब्रश करना बहुत important है। देखिए, टूथपेस्ट के लिए तो मैं कोई ऐसा स्पेसिफिक टूथपेस्ट आपको सजेस्ट नहीं करूंगी क्योंकि सारे टूथपेस्ट लगभग एक ही तरह के ही होते हैं। सब में सैकरीन होता है, सब में वही अब्रेजिव होता है। तो अगर मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि अगर आप टूथपेस्ट यूज़ करते हैं तो हम कई बार ऐसा करते हैं कि हम अपने ब्रश के ऊपर पूरा का पूरा टूथपेस्ट भर लेते हैं।
जी।
ऐसा नहीं करना है। टूथपेस्ट हमको सिर्फ एक चने के साइज़ का ही लेना चाहिए क्योंकि टूथपेस्ट के अंदर काफ़ी ज़्यादा अब्रेजिव होता है। कई बार हम अपने दांत साफ करने के चक्कर में हम अपने दांतों को और ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। टूथपेस्ट हमें सिर्फ चने के बराबर लेना है। चने के बराबर लेकर के हमको करीबन 30 सेकंड के लिए अपने दांत साफ करने हैं। और जब दांत साफ करें तो इस चीज़ का ध्यान आप ज़रूर रखें कि जड़ से क्राउन की तरफ जाएं। ऊपर के दांत ऊपर से नीचे साफ करें, नीचे के दांत नीचे से ऊपर साफ करें। कई बार ऐसा देखा गया है हमारे क्लिनिक में कि दांतों को लोग ब्रश से बहुत ज़्यादा रगड़ लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में टूथपेस्ट भी यूज़ करते हैं और काफ़ी ज़ोर लगा करके वो अपने दांतों को साफ़ करने के चक्कर में ब्रश कर लेते हैं।
जी।
उससे क्या होता है कि जो हमारे दांतों की जड़ें होती हैं वो मजबूत होने की जगह कमज़ोर होने लगती हैं। हमारे दांतों और मसूड़ों के बीच की जो जगह होती है वो पतली होने लगती है। तो ऐसा हमें नहीं करना है। हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि हमें हार्ड टूथब्रश नहीं यूज़ करना है, हमें या तो मीडियम या तो सॉफ्ट टूथब्रश यूज़ करना है। अल्ट्रा सॉफ्ट टूथब्रश कुछ केसेस में ही यूज़ होता है जिन लोगों को पायरिया की या मसूड़ों की बहुत गंभीर समस्या होती है। आमतौर पर इंसान को अल्ट्रा सॉफ्ट टूथपेस्ट टूथब्रश नहीं यूज़ करना चाहिए।
डॉक्टर बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने दांतों से जुड़ी इतनी बड़ी समस्याओं के बारे में हमारे दर्शकों को बताया। तो ये थी डॉक्टर निकिता जिन्होंने दांतों से जुड़ी समस्याओं के बारे में आप सबको बताया और लगातार हम आपको सेहत से जुड़ी हर छोटी बड़ी जानकारी आपको देते रहेंगे। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं।